Good evening to all of you guys, welcome to MakeIAS. मेरा नाम है अमित कपूर और हम लोग IPF सीरीज में चौथी सीरीज करने वाले हैं। ये भी पर्यावरण से ही संबंधित है। दो सीरीज और आएंगी इसमें और दो सीरीज में संभवतः सारी चीजें इसमें कवर हो जाएंगी, तो आप इन्वायरमेंट को लेकर बिल्कुल निश्चिंत रहें। हमने कई सारे इश्यूज इसमें डिस्कस किए हैं, जैसे पर्यावरण पारिस्थितिकी है, जैव विविधता है, प्रदूषण से संबंधित इशू हैं, बाकी कुछ जैव विविधता संरक्षण के जो नियम कानून है या फिर कोई कन्वेंशन है, इसके बारे में हमने विस्तार से चर्चा की हुई है। चौथे में कुछ और भी महत्वपूर्ण तथ्य और कुछ कंसेप्ट निकल के आ रहे हैं। ये भी लगातार स्टेट पीसीएस, यूपीएससी और वनडे एग्जाम, खासकर आप जानते हैं RO आरओ भी है, तो इसमें खास तौर पर ये पूछे जा रहे हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए जो नए व्यूअर हैं उनको मैं इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा कि करंट अफेयर्स की भी क्लास स्टार्ट हो चुकी है। करंट अफेयर्स एमसीक्यूज फॉर्म में चल रहे हैं, जुलाई से लेके जनवरी 2024 जनवरी जनवरी तक का करंट अफेयर वो हम कवर कर रहे हैं। और बाकी करंट अफेयर जैसे मैंने बताया हुआ था कि कुछ करंट अफेयर मैं भी कवर करूंगा। फॉर्म ये रहेगा कि जितने भी रहेंगे, एक क्लास में राष्ट्रीय मुद्दे, एक क्लास में अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे, एक क्लास में सम्मेलन, एक क्लास में ही कुछ सैन्य अभ्यास, व्यक्तित्व, खेल कूद, तो ये सब एक एक वीडियो में संभवतः 10 से 12 या 15 वीडियो इसमें हम आपको बना के दे देंगे, तो कोई क्वेश्चन छूटेगा नहीं आपका, तो इसके लिए आप निश्चिंत रहें। और मैं फिर भी एक रिक्वेस्ट कर रहा और कंप्लेन भी कर रहा हूं कि आप इसको कंटिन्यू रखें। जैसे मैंने पहले वीडियो ली, अच्छा खासा इसमें देखा गया, फिर लगा कि नहीं काम का ही नहीं है। अरे सब कुछ काम का ही है, बिना काम का मैं यहाँ पे कुछ भी डिलीवर नहीं कर रहा हूं। तो आप इसको बहुत सहयोग के साथ में अच्छी तरह से इसको करें और लगातार इससे जुड़ते रहें। तो स्टार्ट करते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं। तीन हमने यहाँ पे IPF वो डिलीवर किए हुए हैं, उसमें संभवतः कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए आपको। चौथा और भी है, इससे भी कम से कम दो से तीन क्वेश्चन या चार क्वेश्चन मिलने की प्रबल संभावना है, तो इसको भी स्टार्ट करते हैं। वही तीस टॉपिक, तीस टॉपिक में हम क्या क्या इशू, कैसे कैसे क्वेश्चन निकल सकते हैं, उसकी हम लोग बात कर रहे हैं। तो important prelims fact IPF four, जैसा मैंने बताया है कि 2024 UPPCS और 2023 RO एआरओ के लिए ये महत्वपूर्ण श्रृंखला प्रारंभ की गई है। एक पहल है MAKEIAS की तरफ से, तो इसको आप लोग हाथों हाथ लेंगे। चलिए देखिए, बात करते हैं हम लोग बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। बायोस्फीयर रिजर्व में कोर क्षेत्र की बात करते हैं। पहले हम आपको एक बार बता देते हैं कि बायोस्फीयर रिजर्व में क्या-क्या चीजें, कैसे ये बायोस्फीयर रिजर्व, देखिए ये एक बायोस्फीयर रिजर्व वाला एरिया है ऐसे, ठीक है। इसके बाद में एक और एरिया रहता है, ये वाला एरिया, ठीक है, बात समझ आ गई। इसके बाद में एक और बीच में एरिया रहता है, ठीक है। तो ये जो एरिया है जहां पे कहा जाता है केवल अनुसंधानात्मक गतिविधियां ही या अनुसंधान जैसी गतिविधियां या प्रक्रियाएं ही संचालित की जा सकती हैं, तो इसको बोला गया है कोर एरिया। इसको क्या बोला गया है? कोर एरिया बोला गया है, ठीक है, बात समझ आ गई। इसके बाद में कहा गया है कि कोर एरिया के आसपास 10 किलोमीटर रेडियस में, 10 किलोमीटर रेडियस में, ये 10 किलोमीटर वाला जो रेडियस रहेगा इसको बोला गया है बफर जोन। क्या बोला गया है? Buffer zone. इसके बाद में जब हम आ, बफर जोन से बाहर आते हैं तो ये वाला जो एरिया है इसको बोला गया है संक्रमण क्षेत्र। संक्रमण क्षेत्र, बस समझा गई। यहां पे अनुसंधान कर सकते हैं, यहां पे हम सीमित गतिविधियां कर सकते हैं। सीमित गतिविधियां मतलब पर्यटन सीमित, ठीक है, पशु चराई भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि यहां पे जैव विविधता का ह्रास हो, अर्थात बफर जोन में, तो इतनी सीमित गतिविधियां। लेकिन संक्रमण क्षेत्र में ये बहुत काफी बड़ा एरिया होता है, तो इस वजह से यहाँ पे लगभग सारी गतिविधियां वो जायज होती हैं, अर्थात यहाँ पे कोई भी गतिविधि लगभग वो मतलब एक तरह से कह सकते हैं वर्जित नहीं होती है। तो वहां मकान भी बनाते हैं, कुछ और भी काम कर सकते हैं। तो ये कुछ ऐसा, तो बायोस्फीयर रिजर्व की अगर हम बात करें तो ये कुछ ऐसा आपका चित्र बनेगा जिसको मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। ये कुछ बायोस्फीयर रिजर्व ऐसा कुछ बनेगा। चलिए बात समझ आ गई, कोई दिक्कत तो नहीं। अब आप डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, अब हम डिस्कस कर लेते हैं, समझें। बायोस्फीयर रिजर्व में कोर क्षेत्र अर्थात कोर एरिया बायोस्फीयर रिजर्व का सबसे संरक्षित क्षेत्र होता है। इसमें स्थानिक पौधे और जानवर हो सकते हैं। इस क्षेत्र में अनुसंधान प्रक्रियाएं जो प्राकृतिक प्रक्रियाओं या एवं वन्य जीवों को प्रभावित ना करें की जा सकती हैं। हमने शुरुआत में ही बताया, जैसे चित्र में हमने एक आपको इमेज दिखाते हुए, एक डायग्राम बताते हुए। फिर बफर जोन वाला एरिया आता है जो कि आ, जो कि कोर से 10 किलोमीटर के रेडियस वाला एरिया है, उसको बफर हमने बताया। बफर जोन ये कोर क्षेत्र के चारों ओर का क्षेत्र है। इस क्षेत्र का प्रयोग ऐसे कार्यों के लिए किया जाता है जो पूर्णतया नियंत्रित एवं गैर विध्वंसक हो। गैर विध्वंसक मतलब ऐसी गतिविधियां ना हो जिसकी वजह से जैव विविधता का ह्रास हो रहा हो या उसमें कमी दर्ज की जा रही हो। इसमें सीमित पर्यटन, मछली पकड़ना, चराई आदि शामिल हैं।
संक्रमण क्षेत्र, जैसे मैंने बताया, सबसे बाहरी हिस्सा होता है बायोस्फीयर रिजर्व का। तो संक्रमण, ये संक्रमण क्षेत्र या ट्रांजिशन, ट्रांजिशन जोन बायोस्फीयर रिजर्व का सबसे बाहरी हिस्सा होता है। यह सहयोग का क्षेत्र है। यहाँ मानव उद्यम एवं संरक्षण सद्भाव से किए जाते हैं। इसमें बस्तियां, फसलें, प्रबंधित जंगल और मनोरंजन के लिए क्षेत्र एवं अन्य आर्थिक उपयोग क्षेत्र शामिल होते हैं। तो ये एक तरह से आपसे परिभाषा पूछ सकता है, कोर एरिया क्या होता है, बफर जोन क्या होता है, या फिर आपसे बोलेगा संक्रमण क्षेत्र क्या होता है, तो आप आसानी से इसको समझ सकते हैं। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट समझें। अच्छा, ये कई बार सुमेलित करने के लिए क्वेश्चन पूछा गया है, तो इस पे आप लोग खास ध्यान रखेंगे। झूम कृषि, स्थानांतरित कृषि, शिफ्टिंग कल्टीवेशन जिसको हम लोग बोलते हैं, अंग्रेजी वाले शिफ्टिंग कल्टीवेशन बोलते हैं, स्थानांतरण कृषि या स्थानांतरित कृषि के स्थानीय नाम रे, इसको वियतनाम में रे नाम दिया गया है, रे, हाँ ऐसे आप बोल सकते हैं। फंग भूमध्य रेखीय अफ्रीकी देश, हाँ लोगन ये पश्चिमी अफ्रीका, मिलिया मैक्सिको, कायगिन फिलीपींस, हाँ तोनग्या ये म्यांमार में है, चेना श्रीलंका एवं भारत में स्थानांतरित या झूम कृषि के नाम झूम ये उत्तर पूर्वी भारत, वेवर और दहियार बुंदेलखंड क्षेत्र, अर्थात मुख्यतः आप देखेंगे बुंदेलखंड वाला जो मध्य प्रदेश वाला एरिया है वहां पे, दीपा ये बस्तर वाला जिला है, बस्तर वाला जिला है, जरा और एरका ये दक्षिणी राज्यों में, दक्षिणी राज्यों में संभवतः आप देखेंगे केरल में, कर्नाटक में, ऐसे राज्यों में हमें यहाँ पे ये जरा और एरका नाम दिए गए हैं। अच्छा, बत्रा ये दक्षिण पूर्वी राजस्थान, ये Delhi वाला बत्रा ही याद करके आप इसको, Delhi वाला बत्रा जो सिनेमा हॉल है, हाँ, तो दक्षिण पूर्वी राजस्थान, पोडू, आंध्र प्रदेश, कुमारी, केरल के पश्चिम घाट के पहाड़ी क्षेत्र हैं। कमन, विंगा और धावी ये उड़ीसा में, तो उड़ीसा में कई नाम दिए गए, कमन, धावी और विंगा ये नाम दिए गए। अब इसको कैसे, हमने शुरुआत में बताया कि सुमेलित करने के लिए पूछेगा कि कौन सी उधर दे देगा स्थानांतरित किसी और इधर दे देगा इनके नाम, उपनाम दे देगा, तो आप क्या करेंगे, सुमेलित करेंगे इसको। ठीक है, क्लियर, कोई दिक्कत तो नहीं? हाँ, तो स्थानांतरित कृषि के बारे में चर्चा हुई। एक और भी बहुत महत्वपूर्ण, हालांकि ये आ, एक या दो बार पूछा गया है, पूछने की प्रबल संभावना है, इस वजह से हमने इसको रखा हुआ है। समझें एक बार गंगा नदी के बारे में। गंगा नदी का प्रदूषण भार को तत्काल कम करने के लिए गंगा कार्य योजना, गैप की बात करें, गंगा एक्शन प्लान जिसको बोलते हैं, तो गैप पर्यावरण विभाग द्वारा दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में तैयार किया गया था। कब तैयार किया गया है? उन्नीस सौ चौरासी में इसको तैयार किया गया। केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन ये जून उन्नीस सौ पचासी में तैयार किया गया कि ठीक है भाई गंगा में प्रदूषण है तो इसको कैसे कम किया जाए, तो एक योजना चौरासी में बनती है, फिर पचासी में इस पे थोड़ा सा और आगे बढ़ते हुए केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का इसका गठन किया जाता है। केंद्र सरकार ने राजपत्र अधिसूचना दिनांक बीस दो दो हजार नौ को या नौ के माध्यम से राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण की स्थापना की और यह गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने के लिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत केंद्र और राज्य सरकारों की एक सहयोगी संस्था है। ध्यान रखना, किसके तहत इसका गठन किया गया है, तो उन्नीस सौ छियासी के तहत हमने सोचा कि कुछ और भी किया जाए इसके लिए, गंगा के प्रदूषण को कम किया जाएगा, लेकिन राम तेरी गंगा मैली, फिर भी वैसे ही हाल है। आज भी आप देखेंगे तमाम सारा कचरा जो है वो डंप किया जाता है। तो फिर भी इसमें सुधार किया गया है जब से सरकार बदली है, ठीक है। अब दो हज़ार चौदह के बाद में तत्कालीन सरकार जो इस समय काफी ज्यादा इस पे ध्यान दिया है, तो ये इस पे काफी ज्यादा काम किया। तो दो हज़ार नौ में गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण इसकी स्थापना की गई और ये स्थापना उन्नीस सौ छियासी अधिनियम अर्थात पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत केंद्र और राज्य इसमें सहयोग करते हैं और इसके तहत ही ये कार्य करता है। फिर इसके बाद में हमने सोचा कुछ और किया जाए, तो नमामि गंगे कार्यक्रम एक एकीकृत संरक्षण मिशन, इसको जून दो हज़ार चौदह में केंद्र सरकार द्वारा प्रमुख कार्यक्रम के रूप में अनुमोदित किया गया। ठीक है, तो शुरुआत से ही कई सरकारों ने काम किया है, लेकिन दो हज़ार चौदह में बड़े पैमाने पर इस पे ध्यान देने की बात कही गई। ठीक है, इस पे फिर गंगा जल में बैक्टीरिया फोस नामक बैक्टीरिया पाया जाता है। आप देखते होंगे गंगा का पानी कभी भी खराब नहीं होता, उसमें कोई बैक्टीरिया आप देखेंगे ना उसमें कीड़े नहीं पड़ते हैं। किसकी वजह से नहीं पड़ते? हाँ, तो ये बैक्टीरिया उसके लिए उत्तरदायी है। क्या नाम है इसका? बैक्टीरिया फोस नामक बैक्टीरिया है। ठीक है, हाँ, इसकी वजह से गंगा जल के अंदर रासायनिक क्रियाओं से उत्पन्न होने वाले अवांछनीय पदार्थ को खाता रहता है। आप समझ रहे हैं? कई कल हमने बात की थी बैक्टीरिया को खत्म करने, ये प्रदूषण को खत्म करने के लिए बैक्टीरिया छोड़े जाते हैं, जीवाणु छोड़े जाते हैं, जिससे वहां का प्रदूषण क्या करें, वो खत्म कर दें और वहां पे जो प्रदूषण वाला स्थान है वो पूरी तरह से स्वच्छ हो जाए। तो ये बैक्टीरिया रासायनिक क्रियाओं से उत्पन्न होने वाले अवांछनीय पदार्थ को खाता रहता है, इससे गंगा जल की शुद्धता बनी रहती है। वैज्ञानिकों के अनुसार गंगा जल में गंधक की बहुत अधिक मात्रा पाए जाने से भी इसकी शुद्धता बनी रहती है और गंगा जल लंबे समय तक खराब नहीं होता है। लंबे समय तक, कई साल तक आप भर के रख सकते हैं। तो गंगा एक्शन प्लान कैसे स्टार्ट होता है, फिर नमामि गंगे प्रोजेक्ट, गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण, आ, इसकी स्थापना कैसे होती है। तो ये गंगा के प्रदूषण को साफ करने के लिए, गंगा को बचाने के लिए, ठीक है, कहा जाता है। अब देखेंगे विदेशों में नदी को कोई ऐसे पूजा पाठ के तौर पर नहीं देखा जाता है। हम लोग बहुत इंटेलेक्चुअल हैं, हाँ, मतलब ये, ये हम लोग ये कह सकते हैं कि आध्यात्मिक हैं। हम शुरू से ही जो गंगा को माता बोलते हैं, हाँ, गंगा मैया बोलते हैं और कई सारी नदियों को इसी नाम से जो है पुकारते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग मैला करते रहते हैं उसको। यमुना माता, ये यमुना गंगा, ये सब नाम विदेशों में आप देखेंगे वहां पे कहीं पे भी ये सब नहीं होता, लेकिन फिर भी वहां पे साफ साफ पानी रहता है। तो ध्यान देने की इस पे खास जरूरत है। एनजीटी के बारे में समझे एक बार। एनजीटी सन 2010 में आ, इस संस्था को लाया गया और तमाम सारे ऐसे प्रदूषणकारी मुद्दे और जैव विविधता ह्रास के संबंधित मुद्दे आ रहे थे। तो फिर सरकार ने कहा ऐसा करते हैं, हाँ, इसमें माननीय कोर्ट की भी भूमिका रही कि कोई ऐसा पर्यावरण प्रदूषण से संबंधित निपटने के लिए तत्कालीन प्रभाव से जो आप कह सकते हैं कि निपटारा कर सके विवादों को, उसके लिए ये एक संस्था को गठन किया जाए। तो फिर एनजीटी की भूमिका वहां पे हमें दिखाई पड़ती है। एनजीटी का गठन समझें, राष्ट्रीय हरित अधिकरण अर्थात एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की स्थापना आठ सॉरी अठारह अगस्त 2010 को की गई। ये डेट कई बार पूछी गई है तो इसको आप लोग खास ध्यान रखेंगे। 18 अक्टूबर सन 2010 को एनजीटी अधिनियम 2010 में राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण अधिनियम के तहत एक सांविधिक निकाय है, अर्थात ये एक अधिनियम के द्वारा इसकी स्थापना की गई, इस वजह से इसको सांविधिक नियम बोलते हैं। ठीक है, वो मास्टर पॉलिटी वाले आपको बताएंगे सांविधिक क्या होता है, आ संवैधानिक क्या होता है, तो वो सारी चीजें आप लोग, गैर संवैधानिक क्या होता है वो सब बताएंगे। तो ये कैसा है, सांविधिक निकाय, अर्थात एक अधिनियम के आधार पर ये एक अधिनियम के द्वारा इसका गठन किया जाए, इस वजह से ये सांविधिक निकाय है। सांविधिक निकाय के रूप में पर्यावरण संबंधी मुद्दों से संबंधित मामलों से निपटने और इससे संबंधित निर्णयों के त्वरित क्रियान्वयन के लिए किया गया था। इस प्राधिकरण के पास छह महीने की अवधि के भीतर आवेदनों और याचिकाओं का निपटारा करना आ, करने का अधिकार दिया गया है। तो ये हमने बताया कि त्वरित प्रभाव से कुछ पर्यावरणीय अगर मुद्दे हैं तो उनको तत्काल प्रभाव प्रभाव से खत्म किया जाए, निपटारा किया जाए। इस वजह से इसमें सरकार की भूमिका, न्यायालय की भूमिका और कई सारी पार्टियों की भूमिका रही है। एनजीटी के गठन में खासकर न्यायालय और माननीय न्यायालय और सरकार की भूमिका हमें उल्लेखनीय रूप से देखने को मिलती है। एग मार्क क्वेश्चन पूछा गया, एग मार्क क्या है? तो वो अंडा को एक तरह से अधिकृत करने के लिए एग मार्क या किसी की माप तौल को लेके एग मार्क, ये गुणवत्ता को लेके है एग मार्क, ठीक है। तो ये चिन्ह पूछा गया, क्वेश्चन में पूछा गया, समझे एक बार। एग मार्क भारत में कृषि उत्पादों पर, ध्यान रखना कृषि उत्पादों की बात हो रही है, कंफ्यूज नहीं करना, नहीं तो बोलेंगे मास्टर ने इतना गहराई से नहीं समझाया था। मास्टर आपको गहराई से ही समझा रहा है, समझे। एग मार्क भारत में कृषि उत्पादकों पर कार्यरत एक प्रमाणन चिन्ह है, प्रमाणन, ठीक है, सर्टिफिकेट देता है, सर्टिफाइड करता है, प्रमाणन चिन्ह है। यह कृषि उत्पाद ग्रेडिंग और मार्किंग अधिनियम 1937 के तहत प्रदान किया गया या आ, बनाया गया गुणवत्ता चिन्ह है। कब? 1937। डेट याद रखना, पूछी जाएगी आपसे, मैं फिर से डिक्टेट कर रहा हूं। हाँ हाँ। अधिनियम उन शर्तों को निर्धारित करता है जो मानकों के उपयोग को नियंत्रित करती हैं और कृषि उपज की ग्रेडिंग, मार्किंग, पैकिंग की प्रक्रिया निर्धारित करती है। भारतीय मानक ब्यूरो भारत की राष्ट्रीय मानक या भारत का एक राष्ट्रीय मानक निकाय है। नाम ध्यान रखना, भारतीय मानक ब्यूरो। भारतीय मानक ब्यूरो उत्पादों की मानकीकरण, चिन्हांकन, यहाँ पे थोड़ा सही कर लेना, चिन्हांकन ऐसे लिखा जाएगा, इसमें थोड़ा पीपीटी में हल्का सा करेक्शन। तो चिन्हांकन मतलब चिन्हित करना और गुणवत्ता प्रमाणित गतिविधियों के सामंजस्यपूर्ण विकास के लिए एवं इसके साथ जुड़े मामलों या आकस्मिक मामलों के लिए उत्तरदायी है। भारतीय मानक ब्यूरो अधिनियम 2016 को दिनांक 12 अक्टूबर सन 2017 को किया गया है। ठीक है, तो ये खास ध्यान रखना, बीआईएस जो है इसकी स्थापना कब कैसे की गई है पूछा जाएगा। एग मार्क के बारे में बात हुई, आपने अच्छी तरह से संभवतः इसको समझा होगा। ठीक है, संभवतः समझा होगा। नेक्स्ट देखें, इससे भी क्वेश्चन पूछा गया है, हो सकता है आपसे फिर से रिपीट करे। मैत्री दक्षिण गंगोत्री की बात करते हैं, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा समझें, कहां कहां पे ये स्टेब्लिश हैं और कहां स्टेब्लिश किए गए, संभवतः सुमेलित करने के लिए पूछ सकता है। आप तो स्टेटमेंट दे के क्वेश्चन पूछ रहा है, तो स्टेटमेंट दे के भी क्वेश्चन पूछ सकता है।
दक्षिण गंगोत्री अंटार्कटिका में स्थित भारत का पहला वैज्ञानिक अनुसंधान बेस स्टेशन था, जो भारतीय अंटार्कटिक कार्यक्रम का हिस्सा था। यह उन्नीस सौ तिरासी एवं चौरासी में अंटार्कटिका में तीसरे भारतीय अभियान के दौरान स्थापित किया गया था। तो दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री नाम क्यों रखा गया? वो भी सी बात है, अंटार्कटिका कहाँ पे है? दक्षिणी गोलार्ध में है, ठीक है, तो इसी वजह से क्या नाम रखा गया? दक्षिण गंगोत्री। और गंगोत्री ग्लेशियर है उत्तर में, और दक्षिण में अंटार्कटिका भी बर्फ से ढका हुआ है, इस वजह से नाम क्या रखा गया इसका? दक्षिण गंगोत्री। स्थापना कब होती है? तिरासी चौरासी में। फिर इसके बाद में मैत्री उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी, जिसे मैत्री अनुसंधान केंद्र के रूप में जाना जाता है, भारतीय अंटार्कटिक कार्यक्रम के हिस्से के रूप में अंटार्कटिका में भारत का दूसरा स्थायी अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया। तो एक सौ, एक तो एक, एक तो उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में दक्षिण गंगोत्री, फिर मैत्री, हमने कहा चलो एक और स्थापित करते हैं, तो फिर मैत्री उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में इसकी स्थापना होती है और ये भी भारतीय अंटार्कटिक कार्यक्रम के तहत इसकी स्थापना या इसके हिस्से के रूप में स्थापना की जाती है। इसके बाद में भारत सरकार ने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, एक स्टेशन और स्थापित कर देते हैं। अंटार्कटिका में भारत का तीसरा अनुसंधान केंद्र भारती, जिसकी स्थापना सन 2012 में की गई। संभवतः कहा जाता है कि ये नष्ट हो गया था, फिर मैत्री हमने स्थापित किया और इसके बाद में फिर हम तीसरा भारती का भी स्थापना करते हैं। तीन जो है वो अंटार्कटिक में हमारे अनुसंधान केंद्र हैं। चलिए और देखते हैं कुछ चीजें। प्रमुख संस्थान सुमेलित करने के लिए पूछता है, ठीक है, सुमेलित करने के लिए पूछता है और खूब अच्छी तरह से पूछता है, तो आप इसको कई बार देखेंगे। प्रमुख संस्थान, भारत का वन्यजीव संस्थान देहरादून में है, आयुर्वेद का राष्ट्रीय संस्थान जयपुर में है, national institute of naturopathy Pune में स्थापित है, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल में स्थापित है, पोषण का राष्ट्रीय संस्थान हैदराबाद में, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर में है, राष्ट्र भारतीय कृषि अनुसंधान झांसी में है और Indian institute of ecology and environment New Delhi में तथा वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में है। तो यहाँ पे वन्यजीव संस्थान और वन अनुसंधान संस्थान, इनको खास ध्यान रखना, दोनों ही देहरादून में है।
कई बार बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, इसको भी भोपाल रखते हैं, लेकिन ऐसा आप लोग ध्यान रखना भोपाल नहीं है। Indian Institute of Ecology and Environment ये नई Delhi में स्थापित संस्था है और सब जो है वो पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता संरक्षण के लिए काम करते हैं। तो ये प्रमुख संस्थानों की सूची है जो कि पूछे जाने लायक हैं, इनको आप लोग खास ध्यान रखेंगे। और भी संस्थान आएंगे जिनकी चर्चा हम लोग कल करेंगे। हाँ, और भी संस्थान हम जिनकी चर्चा कल करेंगे, क्योंकि कई सारे संस्थान पूछता है ना। सतत विकास की बात करें, सतत विकास का मतलब होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, मतलब होता है कि हम उतना ही प्रकृति से दोहन करें जो हमारी आने वाली पीढ़ियां, जो भविष्य में आने वाली पीढ़ियां, उनके लिए भी कुछ बचा के रखें। उसको क्या बोलते हैं? सस्टेनेबल डेवलपमेंट बोलते हैं। कुछ ऐसी ही परिभाषा दी गई है, एक बार पढ़ें। सतत विकास एक प्रकार का विकास है जो भविष्य की पीढ़ियों की अपनी जरूरतों को पूरा करने की क्षमता से समझौता किए बिना वर्तमान की जरूरतों को पूरा करता है। अर्थात सतत विकास सभी के लिए बेहतर और स्थायी भविष्य प्राप्त करने का खाका तैयार करता है, खाका तैयार करता है। ठीक है। अच्छा, इसमें और भी कुछ इशू शामिल हैं। क्या क्या शामिल हैं समझें। वे गरीबी, असमानता, जलवायु परिवर्तन, पर्यावरणीय गिरावट, शांति और न्याय सहित वैश्विक चुनौतियों का सामना करते हैं। यह कम पुनः उपयोग और पुनर्चक्रण की अवधारणा की वकालत करता है। तो सतत विकास मतलब हम अपनी जरूरतों को पूरा करें और साथ ही साथ भविष्य में आने वाली पीढ़ियों को भी ध्यान में रखें। इससे उनको भी वो हमारे मतलब ऐसा हमको मतलब उल्टा सीधा ना बोलें कि हमारे लिए कुछ बचा के नहीं गए हैं। हाँ हाँ, हमारे पूर्वज। तो ये सतत विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट अवधारणा हमने बताई थी कहां से आई हुई। कमेंट करके बताएं सतत विकास की अवधारणा किसने दी है। नेक्स्ट समझे पेरिस समझौता। पेरिस समझौता कुछ ऐसा है कि ये इस पे ये बात बनती है 2015 में कि देखो वैश्विक तापन बहुत ज्यादा हो रहा है, पृथ्वी का तापमान बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, इसको कुछ कम किया जाए, एटलीस्ट डेढ़ से दो पर दो डिग्री सेल्सियस तो इसको कम ही किया जाए। तो एक समझौता होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में, तो इस पे सहमति तो बन जाती है लेकिन बहुत कारगर नहीं हुआ है। लेकिन क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसको समझें एक बार। पेरिस समझौता, पेरिस समझौता एक महत्वपूर्ण पर्यावरणीय समझौता है जिसे जलवायु परिवर्तन और उसके नकारात्मक प्रभाव से निपटने के लिए वर्ष 2015 में दुनिया के लगभग प्रत्येक देश द्वारा अपनाया गया। लगभग प्रत्येक न अपना लिया गया कि ठीक है कोई बात नहीं, आप बोल रहे हैं तो कर ही लेते हैं। क्या बोला? आप बोल रहे हैं तो कर लेते हैं, लेकिन बहुत ध्यान नहीं दिया गया। क्यों नहीं दिया गया? सब अपने विकास की दौड़ में आगे निकलना चाहते हैं।
बात तो मान ली गई कि ठीक है कर लिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कब किया जाएगा ये भी सीमा निर्धारित करी गई, लेकिन कोई करने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि सब विकसित होना चाहते हैं। ठीक है, तो ये पेरिस समझौता सन 2015 में जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। ठीक है, अपनाया गया। इस समझौते का उद्देश्य वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को काफी हद तक कम करना है, ताकि इस सदी में, इस सदी में 21वीं सदी में वैश्विक तापमान वृद्धि को पूर्व औद्योगिक स्तर प्री इंडस्ट्रियल लेवल से दो डिग्री सेल्सियस कम किया जा सके। इसके साथ ही आगे चलकर तापमान वृद्धि को और डेढ़ परसेंट, ये सॉरी माफी चाहूंगा, डेढ़ डिग्री सेल्सियस रखने का लक्ष्य निर्धारित किया गया। ठीक है, दो परसेंट करेंगे फिर और भी हम, तो पूर्व औद्योगिक स्तर से, मतलब ऐसा हो सकता है क्या, संभव है? संभवतः आगे आने वाली पीढ़ियों में ऐसा हो, लंबे समय बाद ऐसा हो, दो परसेंट कम किया जाए फिर, और भी कैसा, पूर्व औद्योगिक स्तर से। आप कल्पना करते हैं, लोगों ने ऐसी कल्पना की है, लोग नहीं देशों ने ऐसी कल्पना की हुई है और इस पे काम करने की कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन पूर्णतया हो नहीं पा रहा। क्यों? सब अपने विकास की होड़ में आगे निकलना चाहते हैं। तो फिर इसके बाद में डेढ़ डिग्री सेल्सियस का लक्ष्य रखा गया। भारत ने अप्रैल 2016 में औपचारिक रूप से पेरिस समझौते पर हस्ताक्षर किए। ये डेट बहुत महत्वपूर्ण है, 2016, अप्रैल 2016 में भारत ने भी कहा ठीक है, 2015 में आपने बोला हम 2016 में, और भारत इसमें काफी ज्यादा काम भी कर रहा है। औपचारिक रूप से, औपचारिक रूप से भारत ने आईएनडीसी में सकल घरेलू उत्पाद उत्सर्जन की तीव्रता को वर्ष 2005 के स्तर की तुलना में वर्ष 2030 तक आ 33 से 35 परसेंट तक कम करना इसमें शामिल है। इसके अलावा इसमें वर्ष 2030 तक अतिरिक्त वन और वृक्षावरण के माध्यम से आ, दो दशमलव पांच अर्थात ढाई से तीन मिलियन टन सीओ टू के समतुल्य अतिरिक्त कार्बन ह्रास सृजित करना भी शामिल है। तो भारत ने कहा ठीक है हम भी कुछ कर लेंगे अगर आप कह रहे हैं, हालांकि हम भी तो विकसित होना चाहते हैं, लेकिन कहा ठीक है कोई बात नहीं। तो हमने कहा ठीक है 2016 में 2005 के स्तर से हम 2030 तक ये जो आ, उत्सर्जन की दर है, जीडीपी उत्सर्जन की दर जो है, ठीक है, उसको हम 33 से 35 परसेंट कम करेंगे और 2030 तक कुछ और भी अतिरिक्त काम कर लेंगे, अर्थात आ ढाई से तीन मिलियन टन सीओ टू जो है ये भी इसके समतुल्य कुछ और भी कम करने की कोशिश करेंगे। लेकिन करना तो नहीं चाहिए क्योंकि अमेरिका अर्थात विकसित देश और चाइना वो हमसे आगे ही है। हालांकि अभी ऐसा रिपोर्ट में कहा गया, रिपोर्ट आएगी मैं आपको बताऊंगा कि संभवतः भारत भी उस होड़ में थोड़ा सा आगे जा रहा है। तो पश्चिमी देशों और खासकर अमेरिका की बात करें तो वो इस पे थोड़ा सा अर्थ आवर की बात करें, देखिए अर्थ आवर, <clears throat> अर्थ आवर आप समझते ना, आप देखेंगे कि एक घंटे के लिए कई बार बोला जाता है, एक समय आता है कि एक घंटे के लिए लाइट बंद कर दो। अरे लाइट बंद क्यों कर दो? जहां से लाइट सप्लाई हो रही वहीं से बंद कर दो एक घंटे के लिए, क्या दिक्कत है? बोलो कि मोमबत्ती जलाओ। अब आपकी मर्जी है तो आप जो है चलाएं, भाई जो इमरजेंसी सर्विसेज हैं उनको आप चालू रखिए, बाकी जगह बंद कर दो। लेकिन ऐसा संभव हो नहीं पाता क्योंकि सप्लाई तो एक ही है। हाँ, तो ये आपकी नैतिक जिम्मेदारी है कि अर्थ आवर में एक घंटे के लिए आप लाइट को ऑफ करें, ठीक है, लाइट को बंद कर दें और निश्चिंत होकर बहुत है बाहर एक घंटा विचरण करें। अर्थ आवर समझें। World Wide Fund for Nature W W F की वार्षिक पहल। अच्छा, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इसका नाम चेंज किया गया है, इससे पूर्व इसका नाम विश्व वन्यजीव कोष अर्थात वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड था, जो वर्ष 2007 में शुरू किया गया, ठीक है। तो ये पहल जो है अर्थ आवर की पहल सन 2007 में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा शुरू की गई। यह प्रतिवर्ष मार्च माह के अंतिम शनिवार को आयोजित किया जाता है। यह 180 से अधिक देशों के द्वारा आ, उनके स्थानीय समय के अनुसार रात साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक लाइट बंद करने के लिए प्रोत्साहित करता है। World Wide Fund for Nature दुनिया का एक अग्रणी संरक्षण संगठन है जो 100 से अधिक देशों में काम करता है। इसकी स्थापना 1961 में की गई थी। मुख्यालय ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। एक और मुख्यालय किसी संस्था का ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है, कमेंट करके बताएं, हमने इसको पढ़ाया हुआ है। एक और संस्था है, ठीक है। मिशन क्या है? मिशन इसका यह है कि प्रकृति का संरक्षण और पृथ्वी पर जैव विविधता के क्षमता सॉरी समक्ष में मौजूद खतरों को कम करना है। लाइट कम करेंगे आ, कुछ तो प्रदूषण कम होगा, कुछ चीजें कम होंगी, ठीक है। आ, एसी नहीं चलेगा, ये तमाम सारी। और कब किया गया है? देखो उस समय एसी की जरूरत भी नहीं पड़ती है, मार्च माह की बात हो रही है, मार्च माह के अंतिम शनिवार। तो ये सर, तो अर्थ आवर क्या है इसके बारे में हमने विस्तार से चर्चा की हुई है। अर्थ आवर क्या है इसके बारे में विस्तार से चर्चा की हुई है। ऊर्जा मंत्रालय से अच्छा, ऊर्जा दक्षता ब्यूरो क्या है इसको समझें एक बार। पूछा गया है लेकिन संभवतः कई बार नहीं पूछा गया, तो एक मुझे लगा कि एक बार डिक्टेट कर देता, हो सकता है मन करेगा रिपीट कर देगा। समझें, ऊर्जा मंत्रालय से संबद्ध ऊर्जा दक्षता ब्यूरो अर्थात बीईई द्वारा प्रतिवर्ष 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है।
कब मनाया जाता है? चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। यह दिवस लोगों को ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन के विषय में जागरूक करने पर केंद्रित है और ऊर्जा संसाधनों के संरक्षण की दिशा में प्रयासों को बढ़ावा देता है। तो ग्लोबल वार्मिंग, जलवायु परिवर्तन, इससे निपटा जाने या निपट सके तो इस वजह से हमने शुरू किया चौदह दिसंबर को भाई राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाते हैं, कुछ तो फर्क पड़ेगा। हालांकि इंडिया इसमें काफी ज्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता है और इसी वजह से हमने अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन की भी स्थापना की पेरिस के साथ मिलकर, अपने आप में अद्भुत है ये, ठीक है। तो इसको समझें, तो इस वजह से बढ़ावा देने के लिए किया गया। ये ऊर्जा दक्षता और संरक्षण के क्षेत्र में देश की उपलब्धियों पर भी प्रकाश डालता है, तो इसको खास ध्यान रखेंगे। इसका स्थापना कब, ये जब दिवस जो है वो कब मनाया जाता है। नेक्स्ट देखें, अंतरराष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी, ये हालांकि आईआर का इश्यू है लेकिन फिर भी किस कैसे इसकी स्थापना हुई है उस बारे में हमें बात करनी है। अंतरराष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी एक स्वायत्त संगठन है जिसकी स्थापना सन उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर के तेल संकट के जवाब में स्थापित किया गया। तेल संकट का कह सकते हैं जवाब ऐसे, इजराइल और अरब के बीच युद्ध हो रहा था, तो ओपेक जो संगठन है जो कि तेल सप्लायर उत्पादक जो ग्रुप बना के रखा है देशों ने, अमेरिका और विकसित देशों को तेल सप्लाई ही बंद कर दी। अमेरिका झंझला गया, कहने लगा कि ठीक है भाई, अगर आप, आपने अगर सप्लाई बंद कर दी तो हम भी कुछ करेंगे। तो इसके जवाब में, अर्थात तेल संकट के जवाब में अमेरिका और अन्य विकसित देशों ने सन उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में अंतरराष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी एक स्वायत्त संगठन की स्थापना की। तो ओपेक देशों द्वारा जब इजराइल और अरब, और खासकर आप देखेंगे विकसित और अमेरिका इजराइल का साथ देता है, ओपेक जो है वो बहुत बहुतायत में आप देखेंगे मुस्लिम कंट्रीज हैं, एक संगठन है उनका, ठीक है। तो उन्होंने अमेरिका और अन्य विकसित देशों पर प्रतिबंध लगा दिया और इसके एवज में अंतरराष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की स्थापना सन उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में की जाती है, ठीक है। तो ये यहां पे परिणाम के रूप में कह सकते हैं इसका। अच्छा, इसमें 30 सदस्य देशों से ये, ये बना हुआ था, 30 सदस्य देश हैं इसमें, और ऊर्जा पर वैश्विक संवाद का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो वैश्विक ऊर्जा क्षेत्र पर अनुसंधान, डेटा सांख्यिकी विश्लेषण और सिफारिशें प्रदान करता है। एक ओपेक प्लस ग्रुप भी आया हुआ है, ठीक है, ओपेक प्लस भी है। कभी अगर करंट अफेयर के इशू हम करेंगे तो ओपेक प्लस भी के बारे में बात, इसके ओपेक और इसमें कितने देश हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे, फिर भी वो बड़ा इशू हो जाएगा। अभी हम लोग छोटे छोटे इशू यहां पे देखिए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बात करते हैं, आईएसए। हमने बताया हुआ था ऊर्जा संरक्षण के लिए, जैव विविधता संरक्षण, जलवायु परिवर्तन कम करने के लिए हमने हमने और अच्छा फ्रांस ने मिलकर क्या किया, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का एक तरह से एक अलायंस या पहल के रूप में इसकी शुरुआत करते हैं। कोप 21, समझें एक बार क्या क्या चीजें इसमें तथ्य निकल के आते हैं। भारत और फ्रांस के संयुक्त प्रयास के रूप में आईएसए की संकल्पना सन 2015 में 21वें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी अर्थात कोप 21 के दौरान की गई थी। वर्ष 2020 में इसके फ्रेमवर्क समझौते में संशोधन के साथ सभी संयुक्त राष्ट्र सदस्य देश आईएसए में शामिल होने के लिए पात्र हैं। अर्थात 2020 में इसके फ्रेमवर्क समझौते में संशोधन किया गया। संशोधन किया गया तो बोला गया कि ठीक है, पहले तो जो विषुवत रेखा के आसपास वाले जो थे उसके आसपास उनको ही शामिल किया गया, लेकिन फिर बोला गया कि नहीं, जिसकी इच्छा है आ जाओ, तो संशोधन किया गया। वर्तमान में आप देखेंगे 116 देश हस्ताक्षर करता बाकायदा साइन किया हुआ है इसमें। हाँ, तो अपने आप में ये बहुत बड़ी उपलब्धि है भारत की, फ्रांस के साथ मिलकर, और फ्रांस के लिए भी बड़ी उपलब्धि है। आ, जिनमें से चौरानवे ने पूर्ण सदस्य बनने के लिए आवश्यक अनुसमर्थन पूरा कर लिया है। आईएसए अपनी टुवार्ड्स थाउजेंड रणनीति द्वारा निर्देशित है, जिसका लक्ष्य 2030 तक सौर ऊर्जा संसाधनों में हजार अरब अमेरिकी डॉलर का निवेश जुटाना है, जबकि स्वच्छ ऊर्जा संसाधनों का उपयोग करके हजार मिलियन लोगों तक ऊर्जा पहुंच प्रदान करना तथा परिणाम स्वरूप हजार गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता की स्थापना करना है। तो टुवार्ड्स हंड्रेड ये एक तरह से पहल है इस आईएसए के तहत। इसमें तीन हंड तीन बार हमें हजार हजार चीजें दिखी हुई हैं। फिर से एक बार देखें, 2030 तक सौर ऊर्जा संसाधनों में सौर ऊर्जा संसाधनों में हजार अमेरिकी डॉलर का निवेश, स्वच्छ ऊर्जा संसाधनों का उपयोग करके हजार मिलियन लोगों तक ऊर्जा पहुंच, परिणाम स्वरूप हजार गीगावाट सौर ऊर्जा क्षमता की स्थापना करना। ठीक है, तो संसाधनों का आ, संसाधनों के निवेश के लिए हजार अमेरिकी डॉलर, ऊर्जा पहुंचाना कितना हजार, फिर ऊर्जा उत्पादन कितना हजार। तो ये टुवार्ड्स थाउजेंड की बात हो रही है, समझे। चलिए, particulate matter PM 2.5 and PM 10 ये काफी महत्वपूर्ण है, समझे एक बार। सबसे खतरनाक पीएम 2.5 होता है, बहुत महीन होता है, नाक में भी घुस जाता है, नाक का बाल भी जो है उसको रोक नहीं पाता है। तो पार्टिकुलेट मैटर।
पीएम टेन और पीएम टू पॉइंट फाइव छोटे ठोस या तरल कण होते हैं जो वायु में निलंबित स्थिति में पाए जाते हैं। पीएम 2.5 टीएन टेन से अधिक खतरनाक है क्योंकि यह फेफड़े एवं रक्त प्रवाह में गहराई तक प्रवेश कर सकता है। नाक के बाल भी इसको नहीं रोक सकते हैं, ठीक है, ये इतना छोटा है। और ये धूल, परागण, ज्वालामुखी विस्फोट जैसे प्राकृतिक स्रोतों से अथवा जीवाश्म ईंधन, लकड़ी एवं अपशिष्ट के दहन जैसी मानवीय गतिविधियों से अथवा खनन, निर्माण एवं कृषि जैसी औद्योगिक प्रक्रियाओं से उत्पन्न होते हैं। तो आप अगर आपसे पूछे कि क्या ये केवल और केवल मानव जनित, नहीं, प्राकृतिक रूप से भी इनका काफी ज्यादा उत्सर्जन होता है। हाँ, तो प्राकृतिक और मानव जनित दोनों। खतरनाक कौन है? पीएम 2.5, ठीक है, पीएम 2.5। चलिए, हाँ, ये काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, यहां से भी सम्मिलित करने के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार वन लाइनर भी पूछ दिया जाता है, ए बी सी डी करके। देखिए, पर्यावरण के महत्वपूर्ण दिवस, दो फरवरी विश्व आर्द्र भूमि दिवस, बीस मार्च विश्व गौरैया दिवस, इक्कीस मार्च विश्व वानिकी दिवस, बाईस मार्च विश्व जल दिवस, सात अप्रैल विश्व स्वास्थ्य दिवस, अठारह अप्रैल विश्व धरोहर दिवस, बाईस अप्रैल विश्व पृथ्वी दिवस, बाईस मई अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस और इकतीस मई विश्व तंबाकू निरोध दिवस, पांच मई विश्व पर्यावरण दिवस। तो ये दिवस काफी महत्वपूर्ण है जो कि परीक्षा में पूछे जा चुके हैं और लगातार पूछे जाएंगे, तो इनको खास ध्यान रखेंगे। चलिए, ठीक है, इसमें संभवतः सारी चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। की स्टोन प्रजातियां क्या होती हैं? कहा जाता है की स्टोन प्रजाति ऐसी होती है अगर उसमें आ, कमी महसूस हो जाए, हो रही है, घटोत्तरी हो रही है, बढ़ोतरी हो रही है, तो वो अन्य प्रजातियों पर भी इसका इफेक्ट बहुत बड़े पैमाने पर डालती। क्या बोलते हैं इसको? की स्टोन प्रजाति। हाँ, तो ऐसी कौन सी प्रजातियां हो सकती हैं? जैसे बाघ है, ठीक है, आ, जैसे बड़े जीव है, हाथी की हम लोग बात करते हैं, की स्टोन प्रजाति है। हाँ, तो ये अगर इनका नाश हो रहा है तो संभवतः ये और भी प्रजातियों को क्या करेंगे, प्रभावित करेंगे नकारात्मक रूप से, घटाएंगे या बढ़ाएंगे, ठीक है। हाँ, तो इनको की स्टोन प्रजाति इसी वजह से बोला जाता है। बात समझ गए होंगे, समझें एक बार तो। की स्टोन प्रजाति, की स्टोन प्रजाति की अवधारणा वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में प्राणी विज्ञान या विज्ञानी Robert T Paine, Robert T Paine द्वारा पेश की गई थी, जो ऐसी प्रजाति को इंगित करती है जो अपनी बहुतायतता के सापेक्ष अपने प्राकृतिक पर्यावरण पर असमान रूप से बृहत प्रभाव डालती है। बाघों को कीस्टोन प्रजाति स्पीसीज माना जाता है क्योंकि उनकी उपस्थिति या अनुपस्थिति उनके पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना को बृहत रूप से प्रभावित कर सकती है। तो इनकी उपस्थिति और अनुपस्थिति अन्य भी प्रजातियों की उपस्थिति और अनुपस्थिति को आ, कम कर सकती है या बढ़ा सकती है। ठीक है, हाँ, तो ये ध्यान रखना की स्टोन प्रजातियां क्या होती है। मैंने एग्जाम्पल भी दिए जैसे शेर और हाथी, बाघ। और भारतीय वन सर्वेक्षण की स्थापना कब हुई है, इसके बारे में कुछ तत्व समझें तो एक बार। भारतीय वन सर्वेक्षण की स्थापना वर्ष 1981 में की गई थी। इस सर्वेक्षण का मुख्य उद्देश्य भारत के वनों का सेंट्रलाइज इंफॉर्मेशन बेस का निर्माण करना, इसे वन संसाधनों के उपयोग, हानिकारक प्रभाव तथा नई तकनीक विकसित करने की जरूरतों को समझने में मदद करने के लिए शुरू किया गया था। तो किस लिए? वन संसाधनों के उपयोग कैसे करना है, हानिकारक प्रभाव से कैसे बचना है और नई तकनीकी विकसित कैसे की जाए, ऐसी जरूरतों को ध्यान में रखते हुए आ, आ सेंट्रलाइज इंफॉर्मेशन बेस का निर्माण, भारतीय वन संरक्षण सर्वेक्षण की स्थापना 1981 में की गई। और इसका ही उद्देश्य था कि भैया ऐसा कोई बेस तैयार किया जाए जिससे हम वनों का संरक्षण कर सकें और हानिकारक प्रभाव से निपट सकें, कुछ ऐसी तकनीकी विकसित। तो इसका डेट याद रखना, कब डेट है अभी उन्नीस सौ इक्यासी। ठीक है, चलिए एशियाई हाथी की बात करते हैं। एशियाई हाथी, एशियाई हाथी महाद्वीप के अर्थात एशियाई महाद्वीप के सबसे बड़े स्थलीय स्तनपायी हैं। स्थलीय सबसे बड़े। अच्छा, हमने बताया था ना एशिया में माइक जो है मॉनिटरिंग जो कर रहे थे ना हम हाथियों की, माइक जो है वो हाथियों को संरक्षित करने के लिए, भाई कोई अटैक न करे, कोई मारे नहीं उनको, तो माइक वो कहाँ पे? दक्षिण पूर्व एशिया में, क्योंकि इनका हाथियों का डिपोजिशन कहाँ पे मिलता है? दक्षिण एशिया में। हाँ, तो वहीं से आप समझेंगे। तो एशियाई हाथी एशियाई महाद्वीप के सबसे बड़े स्थलीय स्तनपायी हैं और ये भारत सहित दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया के तेरह देशों में फैले हैं। कितने देश हैं? तेरह देशों में फैले हुए सूखे जंगल और घास के मैदानों में निवास करते हैं। एशियाई हाथी को आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड, खास ध्यान रखेंगे। हाँ, हमने आईयूसीएन की रेड लिस्ट को हमने बताया हुआ है, उसमें नौ श्रेणियां उसमें विभाजित किया गया, इसको के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। एशियाई हाथी की तीन प्रजातियां हैं, भारतीय, सुमात्राई, हाँ सुमात्राई, श्रीलंकाई हाथी, तीन प्रजातियां हैं। भारत सरकार ने भारतीय हाथी को राष्ट्रीय धरोहर पशु घोषित किया हुआ है। भारतीय हाथी को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस की श्रेणी एक में सूचीबद्ध किया गया है, अर्थात ये कानूनी रूप से इसको सुरक्षा प्रदान की गई। फरवरी 2020 में गुजरात के गांधीनगर में आयोजित हुए प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर संधि के तेरहवें सम्मेलन कॉप थर्टीन में भारतीय हाथी को भी सीएमएस समझौते के अनुसूची एक में शामिल किया गया है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसको इंडेंजर्ड में रखा गया है, 1972 में अनुसूची एक में रखा गया है और सीएमएस समझौते में अनुसूची एक में इसको जगह दी गई है। तो खास इसका ध्यान रखेंगे। जो ये सीएमएस कॉप थर्टीन जो है ये 2020 में इसको श्रेणी एक में रखा गया, तो इसको खास ध्यान रखेंगे आप लोग, पूछा जा सकता है कहां आयोजन हुआ है, गांधीनगर में, ठीक है, गुजरात के गांधीनगर में। AQI एयर क्वालिटी इंडेक्स, हाँ ये बिगड़ता है कहां पे, Delhi में खास तौर से। हाय तौबा मचती है, हाँ कब से, आ, सितंबर लास्ट से अक्टूबर, सॉरी अक्टूबर लास्ट से बिगड़ना स्टार्ट हो जाता है, अक्टूबर नवंबर फिर दिसंबर अभी तक चलता है। हालांकि अभी भी प्रदूषण है यहाँ पे, उतना नहीं है, लेकिन हाँ ये हाय तौबा डेढ़ दो महीने चलती है। तो air quality index, air quality index दैनिक वायु गुणवत्ता की रिपोर्टिंग के लिए, ध्यान रखना दैनिक है एयर क्वालिटी इंडेक्स, कितना पीएम टेन है, कितना सीसा है, कितना कार्बन डाइऑक्साइड है, मोनोऑक्साइड कितना है, पीएम टेन कितना है, ये सब तो डेली बेसिस पे मॉनिटरिंग करता है। रिपोर्टिंग के लिए एक सूचकांक है। क्या है? सूचकांक है, ऐप नहीं है, सूचकांक है। यह उन स्वास्थ्य प्रभाव पर केंद्रित है जिन्हें कोई भी व्यक्ति प्रदूषित वायु में सांस लेने के कुछ घंटों या दिनों के भीतर अनुभव कर सकता है। Delhi में आप रहेंगे तो कुछ घंटे में ही इसका अनुभव हो जाएगा। आप देखेंगे बाहर निकलेंगे तो मास्क आपको लगाना पड़ जाएगा। हाँ, जरा सी देर में अनुभव हो जाता है और जरा सी देर में दिक्कत भी होने लगती है। तो इतना खतरनाक एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है ये डेली बेसिस पे रिपोर्ट ये दर्ज किया जाता है Delhi में। अच्छा, इसमें कितने प्रदूषक जो हैं, तो मुख्यतः आठ प्रमुख वायु प्रदूषकों को इसमें रखा गया है। जैसे भूस्तरीय ओजोन सबसे खतरनाक, पीएम 2.5 सबसे खतरनाक, हमने बताया नाक के बाल भी नहीं उसको रोक पाते हैं, सीधे रक्त में उसका संचरण। तो भूस्तरीय ozone, PM ten, PM two point five, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ammonia और सीसा अर्थात लेड। ऐसा गलती मत कर देना कि भाई CO2 भी इसमें आता है, नहीं, CO2 इसमें नहीं रखा गया है। CO2 ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनता है, ठीक है, CO2 जो है वो ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनता है, तो इसमें नहीं रखा गया है। सांस लेने में तकलीफ CO2 ज्यादा अगर बंद कर दिया जाए तभी होगा, लेकिन वैसे हमें यहां पे दिखाई नहीं पड़ता। तो कुल मिला के आठ है। अच्छा, भूस्तरीय ओजोन और एयरबॉर्न पार्टिकल्स अर्थात PM10 और PM2.5 दो ऐसे प्रदूषक हैं जो भारत में मानव स्वास्थ्य के लिए सबसे बड़ा खतरा उत्पन्न करते हैं, ठीक है। हाँ, तो मास्क।
दो गज की दूरी मास्क जरूरी है, तो कोरोना में आया हुआ था लेकिन इस समय भी बहुत जरूरी है, ठीक है। हाँ, जब अक्टूबर लास्ट और नवंबर दिसंबर की बात। परमाफ्रॉस्ट क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन, स्टेट पीसीएस में दोहराया गया, RO में पूछा जाना लायक। हाँ समझें एक बार। परमाफ्रॉस्ट अथवा स्थायी तुषार भूमि वह क्षेत्र है जो कम से कम लगातार दो वर्षों से शून्य डिग्री सेल्सियस बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट से कम तापमान पर जमी हुई अवस्था में है। नीचे है, ध्यान रखना, बर्फीला है। आज अगर बात करें तो परमाफ्रॉस्ट कहां मिलेगा हमको? हम अगर अंटार्कटिक में, आर्कटिक क्षेत्र में चले जाए, जैसे हम रूस वाला एरिया देखें, वहां पे वहां पे परमाफ्रॉस्ट हमको खूब अच्छा मिल, बहुत ज्यादा मिलेगा, सबसे खतरनाक, सबसे खतरनाक। तो कम तापमान पर जमी हुई अवस्था में ये स्थायी रूप से जमे हुए भूमि क्षेत्र मुख्यतः उच्च पर्वतीय क्षेत्रों और पृथ्वी के उच्च अक्षांशों जैसे उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों के निकट पाए जाते। जैसे हमने बताया अंटार्कटिका वाला एरिया, आर्कटिक वाला एरिया, तो वहां पे बर्फ के नीचे दबे हुए। अब सोचो बर्फ गल गई, परमाफ्रॉस्ट बाहर निकल आया तो हाय तौबा मचेगी। हाँ, अपने आप में इसको संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ये ये निकट पाए जाते हैं। परमाफ्रॉस्ट पृथ्वी के एक बड़े क्षेत्र को कवर करते हैं। उत्तरी गोलार्ध में लगभग एक चौथाई भूमि में परमाफ्रॉस्ट मौजूद है। यद्यपि ये भूमि क्षेत्र जमे होते हैं, लेकिन आवश्यक रूप से हमेशा ये बर्फ से ढके नहीं होते हैं, ठीक है, आवश्यक रूप से ये ढके नहीं होते हैं। तो ये खुले भी होते हैं और ढके भी होते हैं। ब्लैक कार्बन क्या है? ब्लैक कार्बन देखिए, एरोसोल को ब्लैक कार्बन बोला जाता है, काफी खतरनाक है। ये सब प्रदूषण से संबंधित हम लोग इश्यू कर रहे हैं। ब्लैक कार्बन एक तरह का एरोसोल है। एरोसोल जैसे ब्राउन कार्बन, सल्फेट्स, इनसे इनको हम एरोसोल की संज्ञा में रखते हैं या एरोसोल के स्थान पर। तो एरोसोल में ब्लैक कार्बन को जलवायु परिवर्तन के लिए दूसरे सबसे महत्वपूर्ण मानवजनित एजेंट और वायु प्रदूषण के कारण होने वाले प्रतिकूल प्रभाव को समझने हेतु प्राथमिक एजेंट के रूप में मान्यता दी गई है। दूसरे नंबर का प्रदूषण है कार्बन डाइऑक्साइड के बाद में, ध्यान रखना, लेकिन प्राथमिक एजेंट है ये, ध्यान रखना, द्वितीयक एजेंट नहीं है, प्राथमिक एजेंट है प्रतिकूल प्रभाव को समझने हेतु प्राथमिक एजेंट। ब्लैक कार्बन जीवाश्म और अन्य जैव ईंधनों के अपूर्ण दहन की वजह से उत्सर्जित कणकीय पदार्थ पर्टिकुलेट मैटर है जो वायुमंडल का ताप बढ़ाते हैं। जैसे हमने बताया फर्स्ट नंबर पे कौन आता है, CO2, दूसरे नंबर पे कौन है, यही एरोसोल, जिसको क्या बोलते हैं, ब्लैक कार्बन। खतरनाक, अपने आप में खतरनाक है। चलिए नेक्स्ट समझें।
ब्लैक बक क्या होता है? भारत में ही पाया जाता है केवल, लगभग 90 परसेंट नाइन्टी फाइव परसेंट हिस्सा भारत में पाया जाता है। कुछ बहुत और भी पाया जाता है जो नेपाल वाला एरिया है, समझे। ब्लैक बक केवल भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाता है, मुख्यतः तीन देशों में, भारत जहां इसका लगभग 95 परसेंट हिस्सा, नेपाल जहां एक छोटी आबादी नेपाल के मैदानों और तराई के शुष्क क्षेत्रों में रहती, और पाकिस्तान जहां यह एक स्वतंत्र जानवर के रूप में विलुप्त है। लेकिन एक प्रचलित आबादी दक्षिणी पंजाब प्रांत के बहावलपुर में लाल सुनहरा राष्ट्रीय उद्यान में पाई जाती है। लाल सुनहरा है ना? हाँ, लाल सुहानरा, सुहानरा है, सुनहरा नहीं है, सुहानरा है। हाँ, इसको कंफ्यूज मत होना, नहीं तो बोलेंगे मास्टर ने पढ़ा दिया फिर बताया भी नहीं सही। हाँ, तो ये सुहानरा राष्ट्रीय उद्यान तो पंजाब में भी इसका, अर्थात पाकिस्तान में। तो मुख्यतः आप जानते हैं ये भारत में ही मुख्यतः पाया जाता है। तो केवल भारत में पाया जाता है ऐसा अगर आपसे पूछे तो आप टिक मार देना, हाँ केवल भारत में। 95 परसेंट हिस्सा भारत में पाया जाता है। पाकिस्तान तो पहले भारत का हिस्सा था ना, हाँ तो नेपाल, तो समझ गए ब्लैक बक। चलिए नेक्स्ट देखें एक बार और भी। जलकुंभी बताया था हमने, जलकुंभी हाँ डिमांड करता है ऑक्सीजन की, सारी पानी की जो ऑक्सीजन यही निकल जाता है और बाकी जो उसमें पेड़ पौधे जो उगते हैं उनको नष्ट कर देता है पूरी तरह से, और मछलियां भी जो है वो मर जाती हैं बेचारी इस चक्कर में, ऑक्सीजन नहीं मिल पाती उनको। ठीक है, जलकुंभी खतरनाक है। एक बार समझे शैवाल। जलकुंभी एक मुक्त तैरने वाला, जलकुंभी एक मुक्त तैरने वाला बारहमासी जलीय पौधा है जो उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय दक्षिण अमेरिका का मूल निवासी है या स्थानिक है। कैसा है? स्थानिक। कहां पे? दक्षिण अमेरिका का। यह भारत में एक आक्रामक प्रजाति है। जलकुंभी का प्रसार जल मार्ग को अवरुद्ध कर सकता है, नाव यातायात, तैराकी और मछली पकड़ने को सीमित कर सकता है। खरपतवार, धूप और ऑक्सीजन को पानी के स्तंभ और जलमग्न पौधे तक पहुंचाने से रोकता है। देसी जलीय पौधों को बाहर निकालने से जलीय पारिस्थितिक तंत्र में जैविक विविधता नाटकीय रूप से कम हो जाती है। तो जितनी ऑक्सीजन है वो सब जलकुंभी ही ले जाएगी और फले फूलेगी जाके, तो बाकी सारे पेड़ पौधे और मछलियां और जानवर क्या करेंगे, सॉरी जो जलीय जीव क्या करेंगे, नष्ट हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। ठीक है, तो जलकुंभी एक तरह से आक्रामक प्रजाति है। कहां का स्थानिक है? दक्षिण अमेरिका का स्थानिक है। भारत में काफी बड़े मात्रा में पाया जाता है। 22 मार्च उन्नीस सौ नवासी का आ प्लेनिपोटेंटरीज का सम्मेलन, अर्थात इसको भी कॉप बोला गया है, कॉप कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी नहीं है, इसको प्लेनिपोटेंटरीज सम्मेलन बोला गया है। अच्छा, हमने इसके बारे में बात की हुई थी शायद, इसके बारे में हमने कल बात की हुई थी, कल या परसों बात की हुई थी। हाँ, तो देखिए मार्च उन्नीस सौ नवासी का आ प्लेनिपोटेंटरी का सम्मेलन जो बासेल स्विट्जरलैंड में आयोजित हुआ था के अंतर्गत देशों के मध्य खतरनाक कचरे का आदान प्रदान रोकना, खतरनाक कचरे का आदान प्रदान रोकना और इसके निराकरण के लिए प्रयास करना है। तो ये कॉप का एक तरह से जो जो, जो सम्मेलन होता है, ये कहा जाता है कि भैया खासकर आप देखेंगे विकसित देशों से विकास देश विकासशील देशों के लिए जो कचरा और तमाम सारी चीज जाती है ना, तो उस पर रोक लगाने के लिए ये सम्मेलन आयोजित किया गया। इसे बासेल अभिसमय भी बोलते हैं, कन्वेंशन भी नाम दिया गया है। उन्नीस सौ बानवे में लागू हुआ है ये, और ये एक अंतरराष्ट्रीय संधि है जिसका लक्ष्य विभिन्न देशों के मध्य खतरनाक कचरे के आदान प्रदान को रोकना, जैसे आप पहले देख चुके हैं। फोकस क्या है इसका? फोकस यह है कि विकसित देशों और विकासशील देशों के मध्य खतरनाक कचरे के आयात निर्यात को बाधित करना, और यह संधि देशों के मध्य आपसी सहयोग एवं बासेल अभिसमय अर्थात कन्वेंशन के निर्देशों के क्रियान्वयन संबंधी जानकारियों को साझा करने को आ, करने का भी आदेश देती है। तो ये एक तरह से बाध्यकारी समझौता नहीं है। खास ध्यान रखें कि कई बार पूछा जाता है कि बाध्यकारी समझौता है कि नहीं है, तो ये बाध्यकारी समझौता नहीं है। हाँ, बाध्यकारी समझौता नहीं, आपसी सहयोग है, आपसी सहयोग एक अंतरराष्ट्रीय संधि है और जिसका नाम बासेल रखा गया है उन्नीस सौ बानवे में इसके, ठीक है। ग्रीन पीस इंटरनेशनल क्या है समझें एक बार, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है और लगातार पूछा जाता है, फिर से एक बार डिक्टेट कर लें, रिवीजन कर लें। ग्रीन पीस उन्नीस सौ इकहत्तर में कनाडा में स्थापित एक अंतरराष्ट्रीय पर्यावरण संगठन है। कहां पे? कनाडा का है, उन्नीस सौ इकहत्तर में स्थापित है पर्यावरण संरक्षण से। यह उन सरकारी और औद्योगिक नीतियों को प्रकाश में लाने और परिवर्तित करने के लिए कार्यरत है जो पर्यावरण और प्रकृति के लिए हानिकारक होते हैं। यह व्हेल के शिकार, नाभिकीय अस्त्रों के प्रसार, समुद्र तटीय तेल खुदाई, रेडियोधर्मी अवशेषों के समुद्र में जमाव, वन्य जीवों के शिकार, प्रदूषण और प्राकृतिक विनाश अर्थात हैबिटेट के क्षय का विरोध करता है कि ये सारी गतिविधियां नहीं की जानी चाहिए। स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर कनाडा में एक अंतरराष्ट्रीय पर्यावरणीय संधि है। सरकार और औद्योगिक नीतियां सहयोगात्मक रूप से सहयोग करते। स्टॉकहोम घोषणा देखें, स्टॉकहोम घोषणा ग्रही पर्यावरण पर पहला वैश्विक अभिसमय या कन्वेंशन था।
स्टॉकहोम सम्मेलन का विचार सबसे पहले स्वीडन द्वारा प्रस्तावित किया गया था और इसलिए इसे स्वीडिश इनिशिएटिव भी कहा जाता है। 122 प्रतिभागी देशों में से 70 विकासशील और गरीब देशों ने स्टॉकहोम घोषणा को अपनाया। स्टॉकहोम घोषणा में 26 सिद्धांत शामिल किए गए हैं जो विकसित और विकासशील देशों के बीच संवाद की शुरुआत को चिन्हित करते हैं। इनसे विकास, गरीबी, इन, इस, इसने विकास कमा गरीबी और पर्यावरण के बीच अंतर संबंध का निर्माण किया है। तो ये ध्यान रखना, आपसे सीधे तौर पर यही क्वेश्चन पूछेगा, ऐसा कौन सा सम्मेलन है जो विकास, गरीबी और पर्यावरण के बीच अंतर संबंध का निर्माण करता है। तो आप तुरंत स्टॉकहोम जाएंगे और वहां पे टिक लगा के आएंगे। कहां पे? पेपर में। स्टॉकहोम नहीं जाएंगे, स्टॉकहोम नहीं जाएंगे, स्वीडन नहीं जाएंगे, ठीक है। इसका नाम क्या है? स्वीडिश इनिशिएटिव भी इसको नाम दिया गया है। चलिए, सबसे खतरनाक आक्रामक प्रजातियां कौन सी है? अल्टरनेथेरा है, फिलोसेराइट्स है, कैसिया अल्फोल अनफ्लोरा, क्रोमोलाना एर्मोटा, एचोर्निया क्राइसेप्स, लैंटेना कैमेरा, पार्थेनियम हेस्टेरोपोपस और प्रोसोपिस जोलिफ्रा। ये कुछ नाम हैं जो कि खतरनाक आक्रामक प्रजातियों के रूप में गिने जाते हैं। संभवतः यहीं से पूछा भी जाता है। तो पांच छह यहाँ पे आक्रामक प्रजातियां हैं, इनको आप एक बार और पढ़ेंगे। हालांकि और भी अगर कुछ प्रजातियां आएंगी, कुछ दो अभी हमें और कराने हैं IPF पर्यावरण में, अगर उसमें कुछ प्रजातियां आएंगी तो निश्चित तौर पर हम उसको डिक्टेट कर देंगे, उसको डिक्टेट कर देंगे। ऊर्जा और संसाधन संस्थान टेरी नई Delhi स्थित एक गैर लाभकारी अनुसंधान संस्थान है जो ऊर्जा, कॉमा पर्यावरण और सतत विकास के क्षेत्र में अनुसंधान कार्य करता है। क्या करता है? रिसर्च करता है, बाकी कोई काम नहीं करता है, ये केवल रिसर्च करेगा। क्या नाम दिया? नाम भी दिया गया है ऊर्जा और संसाधन संस्थान। कहां पे स्थापना का मुख्यालय कहां पे है? नई Delhi में है। हाँ, नई Delhi में। अंग्रेजी वाले टेरी का, अच्छा टेरी ही पूछ देता, टेरी वाले समझ लेना। The energy and resources institute नाम दिया गया है, नई Delhi में है, केवल रिसर्च का काम करता, गैर लाभकारी अनुसंधान संस्था। 1974 में स्थापित इस संस्थान को पूर्व में टाटा ऊर्जा अनुसंधान के नाम से जाना जाता था। वर्ष 2003 में इसका नाम परिवर्तित करके टेरी कर दिया गया है, अर्थात the energy and resources institute इसका नाम किया गया है। कब किया गया है? सन 2000 में। स्थापना 1974 में। रिसर्च का कार्य करता है ऊर्जा, पर्यावरण और सतत विकास के लिए। एरोसोल अभी हमने बात की हुई थी, लेकिन फिर भी थोड़ा सा और समझे। एरोसोल प्राकृतिक या मानवजनित दोनों प्रकार के हो सकते हैं, जैसे मैंने अभी बताया हुआ था, मानवजनित भी है और प्राकृतिक भी है। प्राकृतिक की बात करें तो ज्वालामुखी विस्फोट हो सकता है। मानव तो कई तरह से एरोसोल का उत्पादन करता है, ठीक है। देखिए दोनों प्रकार से होता है, कोहरा, धूल, गैसर भाप इत्यादि प्राकृतिक एरोसोल के उदाहरण है। धुंध, पार्टिकुलेट वायु प्रदूषक और धुआं आदि मानव जनित एरोसोल के उदाहरण यहाँ पे हमें दिखाई पड़ते हैं। ये हमने पहले ही डिक्टेट कर दिया हुआ था। नेक्स्ट देखें डुडोंग क्या है। डुडोंग हालांकि एक समुद्री जीव है, समुद्री जलीय जीव का ही है, ठीक है। समुद्र, हालांकि समुद्र से ही विदित होता कि जलीय जीव होगा। हाँ चलिए, डुगोंग जिसे सी काउ, सी काउ भी कहा जाता है, आ, इसे आ, सिरेनिया श्रेणी की चार जीवित प्रजातियों में से एक में रखा गया है। यह एक शाकाहारी स्तनपायी ही की एकमात्र मौजूदा प्रजाति है जो भारत सहित भारत के समुद्र में विशेष रूप में रहती है। वे 30 से अधिक देशों में पाए जाते हैं तथा भारत में मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, पाक की खाड़ी और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाए जाते हैं। तो अगर हम देखें तो कुछ यहां पे, ठीक है, बहुत ऊपर जा रहे हैं हम, थोड़ा सा और नीचे, कहां कहां पाए जाएंगे तो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। यहाँ पे थोड़ा सा हम अगर ये चिड़िया बना दें तो ये पाक जलडमरूमध्य यहाँ पे भी पाया जाता है, और ये सॉरी पाक नहीं, यहाँ पे हम मन्नार की खाड़ी करेंगे। क्या बता रहे हैं हम लोग, ये मन्नार की खाड़ी, पाक जलडमरूमध्य भी है, हाँ, तो ये मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। और कच्छ की खाड़ी में भी हमें यहाँ पे ये वाली कच्छ की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी। और कहां पे है, और कहां पे है, तो पाक, ये मन्नार हो गया, पाक की खाड़ी यहीं पे है, इसको भी हम कर देंगे पाक की खाड़ी। आप जानते हैं कि पाक की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी जो है वो भारत और श्रीलंका को एक दूसरे से अलग करते हैं, ठीक है, अलग करते हैं। तो चार जगह हो गए, कच्छ वाला एरिया है, कच्छ वाला एरिया है, ध्यान रखना, ठीक है, कच्छ वाला एरिया है, रन ऑफ कच्छ वाला एरिया है, <clears throat> पाक है, मन्नार है और अंडमान है। तो कुल मिला के ये कैसा है, शाकाहारी है पूरी तरह से, सी का उसको बोला जाता है, 30 से अधिक देशों में पाया जाता है और ये भारत में विशेष रूप से यहाँ पे देखने को मिलता है। तो हमने ये 30 के तीसों टॉपिक आसानी से कर दिए हुए, इसमें संभवतः कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट फीलिंग फैक्ट चौथा, पांचवा कल भी आएगा, कल भी क्लास चलेगी, संडे को भी क्लास अब बंद नहीं होगी। कुछ स्टूडेंट ने कमेंट किया है कि सर इसको लंबी क्लास कर दे, तो संभवतः कोशिश की जाएगी मैनेजमेंट की तरफ से, या मैं ही कोशिश करूंगा कि कोई एक लंबी क्लास चले जिससे एग्जाम से पहले ये साठों के साठ जो IPF हैं वो आपको कंप्लीट करा दिए जाएं।
हर एक सब्जेक्ट से लगभग छः छः आपको देखने को मिलेंगे, तो आठ दस सब्जेक्ट हैं और कुछ में कुछ कम रहेंगे, जैसे हिस्ट्री के कुछ ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो इसको हम लोग करा देंगे, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। संडे को भी क्लास चलेगी, तो इसको देखते रहें, इसको देखें आप ठीक से। हाँ, ये मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, इससे तमाम सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे जैसे मैंने बोला हुआ है, ठीक है। तो देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर भी करते रहिए, अच्छा कंटेंट है, अगर आपको ठीक लगे शेयर करिए इसको। चलिए, thanks to all of you, take care, bye bye, good night to all of you. हम लोग कल मिलते हैं, कल संडे भी है।